एपिसोड की शुरुआत होती है और हम देखते हैं Peter को और पिगलेट को, जो कि यहाँ पे खाना खा रहे होते हैं। पर वहीं पे मीमी और लीसा इसे देख के कह रहे होते हैं कि आखिरकार ये फार्म के एनिमल को तुम कहाँ से लाए। साथ ही साथ यहाँ पे वीगन की इन दोनों बहनों से बन नहीं रही होती है। तो यहाँ पे वीगन इसे कहती है कि अगर ऐसे ही है तो हम लड़के फैसला कर लेते हैं कौन किसके लायक है। जिसके बाद इन लोगों के बीच में लड़ाई होती है। Peter इन्हें रोकने की कोशिश करता है, पर यहाँ पे वीगन काफी बुरी तरह पिटती है। इसके बाद ये दोनों वीगन को यहाँ पे चिढ़ाने लग जाते हैं। तो यहाँ पे Peter किसी तरह इन दोनों को रोक लेता है, जिसके बाद Peter इसको उठा लेता है। तो यहाँ पे वीगन इसे कहती है कि तुम्हें मेरे बारे में काफी ज्यादा चिंता है, जो देख के ये दोनों बहन और ज्यादा जेलस हो जाती है। तो यहाँ पे वीगन इन्हें समझाती है कि आखिरकार किसी मैन को तुम फोर्स कैसे कर सकते हो तुम्हारे साथ संबंध बनाने में। तभी ये लोग कहते हैं कि आखिरकार वो और यहाँ पे क्या कर रही है। ये इन्हें बताती कि मेरा नाम पिगलेट है और मैं Peter की पर्सनल असिस्टेंट हूँ और हम सबका सिर्फ एक ही गोल है सर Peter का यहाँ पे सीड लेना, तो हमें लड़ना नहीं चाहिए। पर यहाँ पे वीगन इसे कहती कि Peter गिल को मैंने अपने हस्बैंड के तौर पे चुना है। तो पिगलेट कहती कि मेरा ऐसा कोई भी इंटेंशन नहीं है कि सर Peter के साथ मैं हमेशा रहूं, मुझे तो बस उनका सीड चाहिए। तभी यहाँ पे वीगन देखती है इसके जो बलून्स है वो काफी बड़े होते हैं, जिन्हें देख के वो थोड़ी जेलस हो जाती है। और तभी यहाँ पे पिगलेट एक ईवल सी स्माइल देती है, जिसे देख के वीगन को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है वो मुझे चढ़ाने की कोशिश कर रही है और वो उसके ऊपर हमला करने लग जाती है, पर Peter इसे रोक लेता है। जिसके बाद ये सभी लड़कियां मिलकर एक दूसरे से लड़ने की घोषणा कर देती है। तो वीगन यहाँ पे एक मीटर को निकाल लेते हैं, जिससे ये लोग ये देख सकते हैं कि यहाँ पे किसने Peter के हाथी को कितना खड़ा किया है। और सबसे पहली बारी होती है लीसा और मिमी की, जो कि अपने कपड़े तुरंत ही उतार देते हैं, जिससे यहाँ पे सबसे हाईएस्ट स्कोर सेट हो जाता है, जो कि 91 का होता है। और ये देख के वीगन इसे कहती है कि सचमुच तुम एक परवर्ट के अलावा कुछ नहीं हो। यहाँ पे फिर वीगन अपने जलवे दिखाती है, पर यहाँ पे इसका कुछ भी नहीं होता। यहाँ पे इसके सबसे कम स्कोर आए होते हैं, इस वजह से यहाँ पे इसे काफी डांट रही होती है। पर जैसे ही यहाँ पे पिगलेट को देखता है, यहाँ पे Peter का सबसे हाईएस्ट स्कोर सेट हो जाता है। इसके बाद ये सब एक दूसरे से लड़ने लग जाते हैं। उतने में यहाँ पे टीम आ जाता है, तो Peter उसे कहता है क्या तुम इन सब की फाइट रोक सकते हो? ये कहता है कि हाँ जरूर, और ये इन सबको वाइन दिखा देता है और वाइन को देख के इन सब की जो फाइट है वो रुक जाती है और ये लोग यहाँ पे एंजॉय करने लग जाते हैं वाइन को। इन्हें काफी अच्छा लग रहा होता है और ये सब यहाँ पे काफी एंजॉय कर रहे होते हैं। और उतने में यहाँ पे लीसा और पिगलेट Peter के गिलास में वाइन भरने लग जाते हैं। तो यहाँ पे ये कहता है कि मुझे पता है कि आखिरकार तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो, पर मैं तुम्हारे जाल में नहीं फंसने वाला, क्योंकि मैं यहाँ पे डेस्टिनी हूँ लोवियना से और मैं तुम लोगों के जाल में बिल्कुल भी नहीं फंसूंगा। ये कहते हैं कि हमें पता है तुम यही कहते रहते हो हमेशा। जिसके बाद यहाँ पे लीसा इसके करीब आ जाती है और इसे अपने मुंह से वाइन पिलाती है। और जब अगले दिन यहाँ पे Peter उठता है तो वो देखता है उसके शरीर पे कपड़े नहीं होते और ये कहता है कि मैंने लुविया सेनपाई को दोबारा से बिट्रे कर दिया, आखिरकार ये मैं कैसे कर सकता हूँ। तब ये उस डॉल को देखता है जो कि यहाँ पे वीगन ने निकाला होता है, वो पूरी तरह फट चुका होता है, क्योंकि इसकी कल रात को एक्साइटमेंट काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी। ये लोग फिर तय करते हैं ये लोग एक कॉन्ट्रैक्ट बनाएंगे ताकि इस तरह की सिचुएशन को ये अवॉइड कर सके। पर यहाँ पे Peter को उस डॉल के लिए काफी बुरा लग रहा होता है। ये लोग फिर एक ट्रीटी बनाते हैं कि Peter के उस पार्ट को ये लोग किस तरह से यूज करेंगे और कब कब यूज करेंगे।
पर यहाँ पे मीम वीगन को कहती है कि तुम अपना मैजिक यूज नहीं कर सकती हो, मैजिक बैन है। पर यहाँ पे वीगन इसे लड़ने लग जाती है। इस बात पे वो कहती है कि मैं जो चाहे वो करूंगी। उतने में यहाँ पे पिगलेट इन्हें कहती है कि तुम लोग बायस्ड हो। यहाँ पे फिर ये लोग लड़ने लग जाते हैं। Peter इन्हें समझाने की कोशिश करता है कि मेरा ओपिनियन भी मैटर करता है, पर ये लोग उसकी बात नहीं सुनते। और उसके बाद जब ट्रीटी साइन होती है तो उसके हाथी को काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है और इस वजह से ये काफी दिनों तक सो नहीं पाता। और फाइनली ट्रीटी के खत्म होने का टाइम आ चुका होता है जहाँ पे ये एक दिन का आराम कर सकता है। और इसी वजह से ये दिन ये लुविया सेनपाई के साथ बिताना चाहता था। इसी वजह से ये अच्छे कपड़े पहन के लुविया के साथ डेट पे चले जाता है। फिर Peter और लुविया काफी अलग अलग जगहों पे जाते हैं जहाँ पे इन्हें काफी मजा आता है। और आखिर में ये लोग एक रेस्टोरेंट पे आते हैं जो कि एक फाइव स्टार रेस्टोरेंट होता है और ये काफी अच्छा होता है। इन्हें यहाँ पे काफी अच्छा लग रहा होता है। पर तभी यहाँ पे लुविया से कहती है कि तुम्हारे हाथ में अभी भी वो स्कार है। ये इसे कहता है ये स्कार स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स की निशानी होती है और ये कुछ भी नहीं है जो समय मैं आपके साथ बिता रहा हूँ और समय में मुझे काफी अच्छा लग रहा है। पर तभी यहाँ पे मीमी आ जाती है जो कि इसे कहती है कि सेनपाई आप यहाँ पे क्या करने के लिए आए हो, ये जगह तो काफी ज्यादा रोमांटिक लग रही है और आप दोनों भी काफी अच्छे लग रहे हो। तो ये कहता है कि आज तो रेस्ट डे, आखिरकार तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। मीमी इसे कहती है कि मैं तो बस आपके हाथी को थोड़ा कसरत करवाना चाहती हूँ। तो यहाँ पे Peter इसे कहता है कि अपना मुंह बंद करो और चुपचाप मेरे साथ आओ। ये फिर यहाँ पे इसे घसीट के ले जाने लग जाता है और लुविया सेनपाई को कहता है कि मैं थोड़ी देर में आया। यहाँ पे फिर ये लोग बाथरूम के यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे मीमी अपने कपड़े उतार देती है और जब यहाँ पे Peter बाहर निकलता है तो उसकी हालत काफी खराब होती है। पर किसी तरह वो अपने आप को संभालता है और अपने बालों को सेट करके यहाँ पे लुविया के पास चले जाता है। पर ये देखता है उसके साथ यहाँ पे वीगन बैठी हुई होती है। वीगन इसे कहते हैं कि आज तुम्हारा रेस्ट डे है, इसी वजह से आज हम ये जल्दी खत्म कर लेंगे। तो Peter कहता है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट का क्या हुआ, उसके तो फिर कोई मायने ही नहीं है। Peter फिर लुविया को कहता था कि मैं थोड़ी देर में आया, मुझे इसे कुछ जरूरी बात करनी है। और इसी के साथ यहाँ पे Peter की हालत और ज्यादा खराब हो जाती है। पर जब वो दोबारा से टेबल के यहाँ पे पहुंचता है तो वो देखता है कि लीसा यहाँ पे लुविया के साथ बैठी हुई होती है। ये समझ आता है कि इनमें से कोई भी इस रूल को फॉलो नहीं करने वाला। वहीं पे यहाँ पे लुविया वाइन पीते हुए उस पल को याद करने लग जाती है जब Peter ने इसकी जान बचाई थी, जब ये लोग एक खाई से गिर गए थे क्योंकि इन्हें एक मॉन्स्टर से बचना था। Peter को काफी चोट लगी थी पर Peter ने इसे कहा था कि जब तक वो उसके साथ है उसे कुछ भी नहीं होगा। पर लूवी यहाँ पे थोड़ी सिमुलेट होने लग जाती है क्योंकि उसने थोड़ा ज्यादा ही वाइन पी ली होती है। जिसके बाद ये लोग घर जाने लग जाते हैं। तो यहाँ पे ये इसे पूछते हैं तुम ठीक तो हो ना, ये कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जिसके बाद लूवी ऐसे कहती है कि तो फिर ठीक है मैं घर जा रही हूँ। पर जाने से पहले वो इसे कहती है कि मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगेगा अगर हम दोनों एक दूसरे के साथ बाहर घूमने के लिए जाए। यहाँ पे Peter इसे रोकने का सोच रहा होता है पर यहाँ पे लूविया आगे निकलते जा रही होती है और Peter उसे रोक नहीं पा रहा होता है क्योंकि यहाँ पे इसके सर पे काफी सारी मुसीबतें होती है। इस वजह से ये लूविया को नहीं रोक सकता। हमें फिर थोड़ी देर बाद दिखाया जाता है जहाँ पे Peter नहा रहा होता है और ये सोच रहा होता है कि आखिरकार वो ऐसा क्या करे कि इन सभी लड़कियों से इसे छुटकारा मिल जाए और ये लुविया के साथ थोड़ा टाइम बिता पाए। तभी यहाँ पे पिगलेट आ जाती है तो ये इसे पूछता है कि आखिरकार तुम यहाँ पे किस लिए आई हुई है। इसे कहती है कि मुझे पता है कि आप किस तरह के सिचुएशन में हो, आप मुझसे उस चीज के लिए बात कर सकते हो। ये कहता है कि आज मेरा स्पेशल डे था लुविया सेनपाई के साथ, पर तुम लोगों ने आज मेरा पूरा दिन बेकार कर दिया। जिसके बाद ये इसे कहती है आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, आज मैं आपको रिलैक्स करवाऊंगी। और ये इसके बलून्स में खो जाता है और Peter दोबारा से वही गलती कर देता है जो कि उसे करनी नहीं थी, और उसका जो एलिफेंट है वो भी जो जो उसमें ऐसी हरकतें कर देता है और इस वजह से ये काफी ज्यादा उदास होता है और ये कहता है कि आखिरकार ट्रीटी का क्या हुआ, तुम लोग बार बार रूल्स को तोड़ के मेरे साथ ये सारी चीजें कर रहे हो। लीसा ऐसे कहती है इस बारे में उसे इतना ज्यादा फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। उतने में यहाँ पे वीगन और मीमी इसके ऊपर हमला कर देती है, पर यहाँ पे पिगलेट इसे यहाँ पे डिफेंड करने लग जाती है और इन सभी के बीच यहाँ पे लड़ाई होने लग जाती है। Peter यहाँ पे निकलने की पूरी कोशिश करता है पर वो निकल नहीं पाता और दोबारा से वही हरकत कर देता है और इस वजह से ये काफी फ्रस्ट्रेट हो जाता है और पानी में अपने वार करने लग जाता है। ये काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट होता है। ये फिर इन सबको कहता है कि आखिरकार ट्रीटी साइन करने का मतलब ही क्या हुआ, जबकि तुम उसके रूल्स को मानते ही नहीं हो, वो एक पेपर के अलावा कुछ नहीं है। तो ये लोग इसे बताते हैं कि दरअसल हमने ट्रीटी तोड़ने का कोई पनिशमेंट नहीं रखा है तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। और ये सुनने के बाद Peter समझ जाता है कि वो एक ऐसे जाल में फंस चुका है जहां से अब पीछे जाना मुश्किल है और इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, वो है भागना। और Peter इस जगह से भाग जाता है ताकि वो इनके हाथ ना लग सके। वो सारी चीजों को छोड़ छाड़ के यहाँ से बिना कपड़ों के भागने लग जाता है और एक जगह यहाँ पे बैठ जाता है और सोचने लग जाता है कि आखिरकार वो आगे क्या करे। पर तभी यहाँ पे एक और आ जाता है जो कि इसे बात करता है और कहता है कि तुम बिना कपड़ों के यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम बीमार हो जाओगे, तुम्हें ये लपेट लेना चाहिए। जिसके बाद ये इसे कहता है कि तुम्हें देख के तो लग रहा है कि तुम अपने लाइफ के बुरे फेज से गुजर रहे हो, तुम चाहो तो मैं तुम्हारी ये बात सुन सकता हूँ। Peter इसे कहता है एक लड़की है जिसे मैं पसंद करता हूँ और हम दोनों जल्दी ही शादी करने वाले हैं, पर मैंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी जिसकी वजह से मैं उसे आग भी नहीं मिला सकता। ये कहता है कि मुझे पता है कि तुम कैसा फील कर रहे हो, दरअसल वो एक लड़की ही है जिसके लिए मैं इस टाउन में आया हूँ और उसे मैं काफी ज्यादा प्यार करता हूँ और मुझे पूरी यकीन है अगर तुम गॉड में बिलीव करो तो गॉड तुम्हें इस अंधेरी दुनिया में रास्ता जरूर दिखाएंगे। तो Peter कहता है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, आखिर में लुविया सेनपाई और मैं हमेशा खुश रहने वाले हैं। ये कहता है कि हाँ जरूर। ये फिर यहाँ से जाने लग जाता है, पर Peter इसे कहता है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि आखिरकार उस लड़की का नाम क्या है जिसने तुम्हारा दिल चुराया है। ये इसे बताता है दरअसल वो हमारी राजकुमारी है और हमारे और प्रजाति में वो सबसे ज्यादा ताकतवर है और उसका नाम लीसा है जिसे मैं यहाँ पे ढूंढते हुए आया हूँ। और ये जैसे ही लीसा का नाम सुनता है इसकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है। तो ये पूछता तुम ठीक तो ना, ये कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसके बाद Peter यहाँ पे लीसा से पूछता है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है, तुम दोनों और किंगडम की राजकुमारी हो और साथ ही साथ रॉयल फैमिली से बिलोंग करती हो और मुझे नहीं लगता कि दो ताकतवर वॉरियर अचानक से हमारे गिल्ड में कहीं से भी आ सकते हैं, तो भगवान के लिए प्लीज मुझे बताओ कि आखिरकार तुम हो कौन। तो ये कहती है कि आखिरकार ये सब तुमने कहाँ से सीखा, अब जब तुम्हें ये सब पता ही चल गया है तो मैं तुम्हें झूठ नहीं बोल सकती, मैं सचमुच एक प्रिंसेस हूँ। और ये सुनते ही Peter का मुंह बंद हो जाता है क्योंकि यहाँ पे वो ऑर्क इसे ही ढूंढने के लिए यहाँ पे आ रहा है।
वही हमें इनके शहर के गिल्ड के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम उसी और को देखते हैं जिसका नाम एंटोनियो होता है और यहाँ की रिसेप्शनिस्ट को भी जिसका नाम मिची होता है। यहाँ पे मिची एक बुक को पढ़ रही होती है और उसे मस्कुलर मैन काफी ज्यादा पसंद होती है और वो जैसे ही एंटोनियो को देखती है उसे उससे प्यार हो जाता है। यहाँ पे एंटोनियो उसे अपना नाम बताता है और कहता है कि मुझे एक लड़की की तलाश है, उसका नाम लीसा है। पर तभी इसके सामने मीमी आ जाती है, जिसे देख ये कहता है कि लेडी मीमी आपको मैं कब से तलाश रहा हूँ। तो ये इसे पूछती है कि स्पार्कटोस आखिरकार तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। एंटोनियो उसे बताता है कि मैं आप दोनों को हमारे किंगडम वापस ले जाने के लिए आया हूँ। वहीं पे हमें लीसा और Peter को दिखाया जाता है, जहाँ Peter इसे समझा रहा होता है कि अगर मैंने तुम्हारे पेट में अपना सीड बो दिया तो हमारे तुम्हारे किंगडम के साथ जो अफेयर्स है वो बिगड़ जाएंगी। ये कहती है इस बारे में चिंता मत करो, जैसे ही तुमने मेरे अंदर सीड बोया मैं तुम्हारे आंखों के सामने से गायब हो जाऊंगी, तो तुम्हें सिर्फ एक ही चीज में फोकस करना है, वो है मेरे अंदर सीड बोना। वहीं पे हम देखते हैं एंटोनियो को, जो कि यहाँ पे लीसा से मिलने के लिए इनके अपार्टमेंट के यहाँ पे आ चुका होता है और उसे काफी अजीब आवाजें सुनाई दे रही होती है। तो यहाँ पे ये गेट खोल देता है जहाँ पे लीसा होती है, पर ये देखता है यहाँ पे लीसा Peter के ऊपर होती है और ये देखते ही ये सदमे में चले जाता है और सोचने लग जाता है कि अब मैं ना घर का रहा ना घाट का। यहाँ Peter एंटोनियो को समझाने की कोशिश करता है पर वो समझता नहीं है, क्योंकि वो काफी ज्यादा गुस्से में होता है और वो इसके ऊपर हमला कर देता है और इस वजह से जो Peter का अपार्टमेंट होता है वो भी टूट जाता है, जो देख के Peter को काफी बुरा लग रहा होता है। तभी यहाँ पे एंटोनियो उसके ऊपर हमला कर देता है, पर किसी तरह Peter यहाँ पर अपने बनाने की मदद से इससे लड़ने लग जाता है, पर इसका बनाना ज्यादा देर तक टिक नहीं सकता था क्योंकि यहाँ पे स्क्रैचेस आने लग चुके होते हैं बनाने में। पर फिर भी Peter किसी तरह से लड़ रहा होता है और तभी लीसा यहाँ पे एंटोनियो को सब कुछ रोकने के लिए कहती है और वो रुक जाता है। पर Peter देखता है कि इसके अंदर इसके लिए अब हेट रेट काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। लीसा फिर एंटोनियो से पूछती है कि आखिरकार तुम यहाँ पे किस लिए आए हो। ये इसे बताता है कि मैं आप दोनों के यहाँ पे ले जाने के लिए आया हूँ और आप काफी ज्यादा सुंदर बन चुकी है लेडी लीसा, तो प्लीज आप इस मिशन को बीच में छोड़ दीजिए और हमारे होमलैंड वापस आ जाइए। ये कहती कि मुझे पता है कि मेरे सोल्जर्स मेरे बिना काफी ज्यादा अकेले है, पर फिर भी मैं चाहकर भी तुम्हारे साथ वापस नहीं जा सकती। तो ये पूछता है कि आखिरकार ऐसा क्यों है, आप मेरे साथ घर वापस क्यों नहीं आ सकती। ये इसे बताती है कि करीब तीन साल से मैं इस मिशन पे निकली थी और फाइनली वो चीज मुझे मिल गई जो मुझे चाहिए थी। मैंने World Strongest Warrior को अपना डोनर चुना है और जब तक मैं वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट चाइल्ड को अपने अंदर कैरी नहीं कर लेती मैं वापस नहीं आऊंगी। तो ये कहता है कि हमारे यहाँ भी काफी ज्यादा ताकतवर लोग हैं, आप उनमें से किसी को अपना डोनर बना सकती हो और उन सब में से मैं सबसे ज्यादा ताकतवर हूँ। पर यह कहती है कि वो सब वीक है, उनमें से आज तक किसी ने भी मुझे नहीं हराया और साथ ही साथ तुम भी वीक हो, तुमने भी मुझे आज तक एक बार भी नहीं हराया है, तुम हर बार मुझसे हार जाते थे। अगर तुम सचमुच ताकतवर बन चुके हो तो मुझे दिखाओ और मुझे प्रूव करो कि तुम ताकतवर हो। तो ये कहता है कि मैं काफी सालों से इधर उधर भटक रहा था आपकी तलाश में और उन्हीं सालों में मैं काफी ज्यादा ताकतवर बन चुका हूँ, साथ ही साथ मैंने काफी सारे मॉन्स्टर्स को भी हराया है। जिसके बाद ये Peter को कहता है कि मैं तुम्हें ड्यूल के लिए चैलेंज करता हूँ ताकि मैं लेडी लीसा को साबित कर सकूं कि मैं उनके काबिल हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं ये दोनों यहाँ पे ड्यूल के लिए तैयार हो जाती है, पर सब लोग यहाँ पे Peter को देख के ये सोच रहे होते हैं कि आखिरकार ये किसी और लड़की के लिए क्यों लड़ रहा है जबकि इसके पास फियांसे है।
पर यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि शायद Peter सिर्फ दिखावे के लिए लड़ रहा है ताकि वो यहाँ पे एंटोनियो और लीसा को मिला सके। और इनकी बात सुन के Peter सोचता है अगर वो जानबूझ के एंटोनियो से हार जाए तो लीसा उसके साथ चली जाएगी, बस इसे सिर्फ एक दिखावट की लड़ाई करनी है। पर तभी यहाँ पे लीसा आ जाती है और इसे कहती है कि कुछ भी करने से पहले उधर देख लो। और ये देखता है वहाँ पे लुविया होती है जो कि इसे ही देख रही होती है और वो इसके लिए चेयर भी कर रही होती है। लीसा फिर इसे कहती है अगर तुमने कुछ भी उल्टा सीधा करने की कोशिश की तो याद रखना मैं लुविया को सब कुछ बता दूंगी जो भी हमारे बीच में हुआ है। और अब ना चाहकर भी Peter को इससे लड़ना पड़ेगा और इन दोनों के बीच अब लड़ाई शुरू हो जाती है। पर लड़ाई शुरू होने से पहले यहाँ पे एंटोनियो से कहता है कि तुम्हें याद है जो बातें हमने जब पहले दिन हम मिले थे तब मैंने कही थी तुमसे कि प्यार जेन्युइन होता है, अगर तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंट हो तो गॉड तुम्हें हमेशा रास्ता दिखाएगा। वो सारी बातें तुम्हें कहना इसमें मेरी ही गलती थी और आज मैं तुम्हें एक ऐसा सबक सिखाऊंगा कि किसी भी लड़की के साथ तुम ऐसा करने से पहले दस बार सोचोगे। और एंटोनियो अपना यहाँ पे वेपन निकाल लेता है ताकि वो यहाँ पे Peter को हरा सके और यहाँ पे क्राउड भी यहाँ पे एंटोनियो का साथ दे रही होती है। Peter भी उसका साथ देना चाहता था पर यहाँ पे ना चाहते हुए भी इसे एंटोनियो को हराना पड़ता है और एंटोनियो यहाँ पे इसे हार जाता है और सारा क्राउड शांत भी हो जाता है, जिसके बाद सभी लोग इसके ऊपर कूड़ा फेंकते हैं। या फिर एंटोनियो इसे एक और मौका मांगता है पर लीसा इसे मौका नहीं देती। तो Peter इसे कहता है कि तुम्हें इसे इतनी सख्ती से बात नहीं करनी चाहिए, तुम्हें इसे एक और मौका दे देना चाहिए। जिसके बाद यहाँ पे एंटोनियो उसके सामने झुक जाता है और कहता है कि मुझे एक और चांस दो। तो ये मान जाती है और कहती है कि ठीक है मैं तुम्हें एक और चांस दे रही हूँ ताकि तुम अपनी ताकत को साबित कर सको, पर तुम्हारा अगला विरोधी Peter गिल नहीं वो मैं होंगी और याद रखना जितनी तुम्हारी अभी ताकत है उस हाल में तो तुम मुझसे कभी भी नहीं जीत सकते। Peter फिर यहाँ से निकलने की कोशिश करता है ताकि वो इस झमेले में और ज्यादा ना फंसे, पर यहाँ पे एंटोनियो उसके सामने झुक जाता है और कहता है कि मैंने जितनी भी गलती की उसके लिए मुझे माफ कर दो और प्लीज मुझे अपना स्टूडेंट बना लो ताकि मैं तुम्हारी जैसे ताकतवर बन सकूं। उतने में यहाँ पे पिगलेट और वीगन आ जाते हैं जो कि इसे समझाते हैं कि इसे अपना स्टूडेंट बना ले, उसे ताकतवर बना सके ताकि लीसा को हरा के उन दोनों बहनों को यहाँ से ले जाए। तो ये चीज के लिए मान जाता है और एंटोनियो को ट्रेनिंग के लिए तैयार रहने के लिए कहता है, जिसके बाद ये इसकी ट्रेनिंग शुरू कर देता है जो कि काफी हार्ड होती है। साथ ही साथ यहाँ पे वीगन इसके ऊपर अपना स्पेल भी कास्ट करती है ताकि और ज्यादा ताकतवर बन सके और उसी के साथ यहाँ पे पिगलेट इसके लिए काफी सारा प्रोटीन बनाती है और इन सब की मदद से ये एक दारा सिंह बन जाता है कुछ ही दिन में और ये काफी ज्यादा ताकतवर बन जाता है, जिसे देख के Peter भी काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। पर ट्रेनिंग के बाद एंटोनियो से यहाँ पे मिची मिलने के लिए आती है, जिसे देख के ये पूछता है कि आखिरकार वो कौन है। तो यहाँ पे पिगलेट इसे बताती है कि वो मिची है जो कि हमारी गिल्ड की रिसेप्शनिस्ट है। वो जब से ट्रेनिंग शुरू हुई है तब से यहाँ पे एंटोनियो से मिलने के लिए आते रहती है और लगता है वो दोनों काफी ज्यादा करीब आ चुके हैं। और फाइनली वो दिन आ जाता है जिस दिन लीसा और एंटोनियो को लड़ना होता है और ये दोनों एक दूसरे से लड़ाई शुरू कर देते हैं। यहाँ पे शुरू में तो एंटोनियो लीसा के ऊपर काफी ज्यादा भारी पड़ रहा होता है और Peter को लगता है कि एंटोनियो जल्दी ही इससे जीत जाएगा, पर यहाँ पे एंटोनियो की नजर गलती से लीसा के बलून्स पे चली जाती है और उसे देख के Peter समझ जाता है कि लीसा अपने बलून्स के द्वारा उसे डिस्ट्रैक्ट कर रही है और साथ ही साथ लीसा ने ये क्यों कहा था कि वो उसे कभी डिफीट नहीं कर सकता।
Peter फिर यहाँ पे नीचे गिर जाता है और कहता है कि मैच खत्म हो गया। तो ये लोग कहते हैं कि आखिरकार तुम किस चीज के बारे में बात कर रहे हो। Peter इसे कहता है कि जल्दी ही लीसा जीत जाएगी और ऐसा ही होता है। लीसा अपने बलून्स की मदद से इसे बहुत बुरी तरह मारती है और आखिर में यहाँ पे एंटोनियो हार जाता है और यहाँ पे लीसा जीत जाती है। वह यहाँ पे पिगलेट और वीगन इन लोगों से आर्ग्यू करने लग जाते हैं कि उसने अपने बलून से उसे डिस्ट्रैक्ट किया, पर मिमी कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है और इन दोनों के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। वही Peter सोच रहा होता है कि चाहे वो जितना भी एफर्ट इसमें डाल दे वो हमेशा हारेंगे ही। फिर जब यहाँ पे एंटोनियो को होश आता है तो वो उससे पूछता है कि क्या हुआ। यहाँ Peter उसे बताता है कि तुम हार गए। तो एंटोनियो कहता है कि मुझे लगा ही था उससे जीतना इम्पॉसिबल है। ये कहता है कि हाँ उससे जीतना इम्पॉसिबल है क्योंकि वो ताकत नहीं है जिससे वो तुम्हें हरा रही है, वो उसकी बलून्स है जिसकी मदद से वो तुम्हें डिस्ट्रैक्ट कर देती है और वो तुम्हें हरा देती है। तब यहाँ पे मीची आ जाती है जो कि इसे कहती है कि एंटोनियो उठ गया क्या। ये कहता है कि हाँ। मीची फिर यहाँ पे एंटोनियो से मिलती है, पर यहाँ पे Peter एक चीज नोटिस करता है कि जब भी वो यहाँ पे मीची के साथ होता है वो थोड़ा पिघल जाता है। तो Peter एंटोनियो को अपने साथ बुलाता है और यहाँ पे कोने में उसे कहता है कि मीची तुमसे काफी ज्यादा प्यार करती है क्योंकि उसे मस्कुलर मैन काफी ज्यादा पसंद है और उसकी आंखों में देख सकता हूँ कि वो तुम्हें काफी ज्यादा प्यार करती है। अगर तुम उसे एक्सेप्ट कर लो और उसके साथ फिजिकल रिलेशनशिप में आ जाओ तो तुम शायद लीसा को हरा सकते हो। पर ये कहता है ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकता। तो ये कहता है कि तो फिर भूल जाओ कि तुम कभी लीसा को हरा पाओगे। ये कहता है कि नहीं मैं लेडी लीसा को हरा के रहूंगा। पर इन दोनों की सारी बातें यहाँ पे मीची सुन लेती है और कहती है कि मुझे पता है कि आप लीसा को हराना चाहते हो और इसमें मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ, बेशक वो फिजिकल रिलेशनशिप से क्यों ना हो। ये दोनों फिर एक दूसरे की आंखों में देखने लग जाते हैं और Peter इन दोनों को अकेले छोड़ के चले जाता है। हम फिर अगले दिन देखते हैं जहाँ पे एंटोनियो और मीची फिजिकली काफी ज्यादा फिट हो चुके होते हैं और एंटोनियो अब लीसा को हरा सकता है। तो Peter इसे कहता है कि आप तो मुझे हरा सकते हो, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, हमें अभी जाके लीसा से एक और बार फाइट करने की रिक्वेस्ट करनी चाहिए। पर एंटोनियो कहता है इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं मीची के साथ अपनी लाइफ बिताना चाहता हूँ क्योंकि मैं एक लड़की के पीछे अगर पागल रहूंगा तो मैं मीची को ज्यादा समय नहीं दे पाऊंगा। और तभी यहाँ पे मीची आ जाती है जो कि इसके लिए लंच लाई होती है। एंटोनियो फिर Peter के एडवाइस के लिए उसका शुक्रिया करता है और ये दोनों यहाँ से चले जाते हैं। वही Peter सोच रहा होता है कि जैसी उस बंदे को गर्लफ्रेंड मिली उसने सारी चीजें त्याग दी। उतने में यहाँ पे लीसा आ जाती है जो कि इसे कहती है कि तुमने काफी अच्छा काम किया, तुम्हारी वजह से हमारे पास एक और ताकतवर सोल्जर आ चुका है, तुम्हारा मेरे ऊपर कर्ज है क्योंकि तुमने मेरे असिस्टेंट को एक राह दिखाई है। पर जो एडवाइस तुम उसे दे रहे थे वो तुम अपने आप पे अप्लाई कर सकते हो, तुम्हें ट्रू हैप्पीनेस चाहिए ना, वो हम तुम्हें दे सकते हैं। या फिर तुम्हें Luvelia के साथ शादी करके अपनी पूरी जिंदगी बितानी है जिसे इस चीजों के बारे में बिल्कुल भी कुछ नहीं पता है, या फिर तुम्हें हमारे साथ समय बिताना है और ऐसा भी हो सकता है कि तुम काफी सारे नेशंस के किंग भी बन जाओ। अब ये सब तुम्हारे ऊपर है कि आखिरकार तुम्हारे लिए ट्रू हैप्पीनेस क्या है। उतने में यहाँ पे Luvelia आ जाती है जो कि इसे कहती है कि Peter तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। Peter कहता है कि मैंने चुन लिया कि आखिरकार मेरी ट्रू हैप्पीनेस क्या है। पर तभी यहाँ पे Luvelia से कहती है कि आखिरकार तुम कहाँ थे, तुम्हें पता भी हमारे आसपास के विलेज के ऊपर गॉब्लिन इन्वेजन हुआ है और वो सारे गॉब्लिन्स मर्दों के बॉल्स को अपने साथ ले जा रहे हैं और वो काफी बड़े खतरे में है, हमें जल्दी से वहां पे जाना पड़ेगा। Peter कहता है कि हाँ। ये लोग फिर उन गॉब्लिन इन्वेजन को रोकने के लिए जाने लग जाते हैं। तभी यहाँ पे Luvelia से कहती है कि होपफुली हम वक्त पे पहुंच जाए। ये कहता है कि चिंता मत करो, चाहे जो हो जाए मैं तुम्हें हमेशा सेफ रखूंगा।
और ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो मीटर है वो 91 का होता है, जो कि सबसे हाईएस्ट होता है। और वहीं पे बाकी लड़कियां इन दोनों का पीछा कर रही होती है ताकि Peter गिल को अकेला महसूस ना हो। और यहाँ से इस कहानी के सीजन वन का एंड हो जाता है। इसका सीजन टू मैं जल्दी एक्सप्लेन करूंगा, पर उससे पहले और भी एनिमीज हैं उन्हें भी मुझे एक्सप्लेन करना है, तो चिंता मत करिए गाइस, क्योंकि इस महीने काफी सारी एनिमीज आने वाली है। और हाँ गाइस, थोड़ी ठंडी है इसी वजह से थोड़े लेट हो रही वीडियोस, उसके लिए मुझे माफ कर देना। और हाँ, मैं एक बार में बीस बीस मिनट की वीडियो डाल रहा हूँ, तो एक दिन में हो सकता है दो वीडियो आ जाए। और हाँ गाइस, तीन वीडियोस की होप मत करना, क्योंकि मैं एक बार में एक पूरे सीजन को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। एक बार मैं छह एपिसोड लूंगा उसे एक्सप्लेन कर दूंगा, उसके बाद उसका सेकंड पार्ट यानी कि दूसरा पार्ट पहले सीजन का, और वो खत्म हो जाएगी कहानी। ऐसा करते करते हम अलग अलग एनिमीज को देखते रहेंगे और जल्दी जल्दी उसे एक्सप्लेन भी करेंगे। होपफुली ये सारी वीडियोस आपको पसंद आ रही होगा। अगर पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करना मत भूलना guys. Thanks for watching guys, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। Thanks for watching.